नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षा के बाद अब इस विभाग में होगी बम्पर बहाली। बिहार में बच्चों और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए इस दिन शुरू होगा मिशन इंद्रधनुष। जी बीस समारोह में मेहमानों ने देखी नालंदा विश्वविद्यालय की झलक। गया पितृपक्ष मेला में मैथिली पेंटिंग के चित्रकारी। भारत के खिलाफ मैच को लेकर पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम ने दिया बड़ा बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षा के बाद अब इस विभाग में होगी बम्पर बहाली। अगर आप भी बिहार में सरकारी नौकरी करने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बहुत जल्द ही शिक्षा के बाद अब जल संसाधन विभाग में बहाली आने वाली है। मालूम हो कि इस बात की जानकारी विभाग के संबंधित अधिकारी के द्वारा दी गई है। दरअसल जल संसाधन विभाग के द्वारा विभाग के अंदर खाली पड़े पदों की गिनती शुरू कर दी गई है, जिसकी जिम्मेदारी मुख्य अभियंताओं को दी गई है। ऐसे में मुख्य अभियंता विभाग में खाली पड़े पदों की जानकारी इकट्ठा कर वरीय पदाधिकारी को रिपोर्ट पेश करेंगे। इसके बाद विभाग आगे की प्रक्रिया में जुट जाएगा। आपको बता दें कि विभाग के द्वारा दिए गए आदेश के अनुसार कार्यरत कर्मचारियों की भी जानकारी देनी होगी। इसमें रिक्त पदों की गणना तो होगी ही, इसके अलावा जिन पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया नहीं शुरू हो पाई है उसके लिए भी आगे की कार्रवाई प्रारंभ की जाएगी। बिहार में बच्चों और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए इस दिन शुरू होगा मिशन इंद्रधनुष। बिहार में कल यानी कि 11 सितंबर से राज्य के बच्चों और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए बीते दिन शनिवार को जहानाबाद में सदर अस्पताल के भवन से एक जागरूकता रैली निकाली गई, जो मुख्य मार्ग होते हुए सदर अस्पताल में आकर समाप्त हुई। इस दौरान मौके पर स्वास्थ्य विभाग के अन्य पदाधिकारी और कर्मी मौजूद रहे। बता दें कि रैली में जीएनएम की छात्राएं शामिल थी, जो हाथों में पोस्टर और बैनर लिए लोगों को अपने बच्चों का टीकाकरण करने के लिए प्रेरित कर रही थी। इस दौरान छात्राओं ने टीकाकरण से संबंधित नारे भी लगाए। मालूम हो कि अभियान 16 सितंबर तक चलने वाली है, जिसमें कोविड या किसी अन्य कारण से जिन बच्चों का टीकाकरण नहीं हुआ या टीकाकरण से वंचित हैं या टीकाकरण का कोई डोज छूटा हुआ है, ऐसे बच्चों को चिन्हित कर उन्हें टीकाकरण का पूरा कोर्स का डोज दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ वैसी गर्भवती महिलाओं का भी टीकाकरण किया जाएगा जिन्हें किसी कारण से टीके नहीं पड़े हैं। डेंगू को लेकर डीएम का स्कूलों को एडवाइजरी। बिहार की राजधानी पटना समेत बिहार के अन्य सभी जिलों में डेंगू के मामलों में बढ़ोतरी होती जा रही है। इसको देखते हुए पटना डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा पटना के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के लिए एडवाइजरी जारी की गई है, जिसके तहत उन्होंने सभी को निर्देश देते हुए कहा है कि स्कूल में सभी छात्र छात्राएं पूरी बांह की शर्ट और फुल पैंट पहनकर ही स्कूल आएं। वहीं स्कूलों के आसपास जितने भी नाले हैं वहां दवा का छिड़काव किया जाए और साफ सफाई भी लगातार की जाए। बता दें कि डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा बीमारी से बचने के उपाय के बारे में अभियान चलाने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा नगर निगम के अधिकारियों को भी जल जमाव वाले इलाकों में दवा छिड़काव करने, फॉगिंग करने और साफ सफाई रखने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इससे पहले पटना के जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह भी डेंगू की चपेट में आए थे, जिसके बाद उनका इलाज पारस हॉस्पिटल में चल रहा था। हालांकि अब वह बिल्कुल स्वस्थ हो गए हैं।
नियोजित शिक्षकों में निलंबन को लेकर शिक्षकों का आंदोलन की चेतावनी। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था में सुधार को लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिनमें से कई फरमान के विरुद्ध शिक्षकों में आक्रोश भी बढ़ा है। इसी के तहत बीते 11 जुलाई को बिहार की राजधानी पटना में हुए कार्यक्रम में शामिल दर्जनों शिक्षकों पर निलंबन की भी कार्रवाई की गई थी, जिसको लेकर शिक्षक के द्वारा लगातार इस आदेश को वापस लेने की मांग की जा रही। इसी कड़ी में बीते दिन शनिवार को टीईटी शिक्षक संघ के बैनर तले गया जिले के शिक्षकों के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav का पुतला फूका गया। इस दौरान शिक्षकों ने कहा कि बिहार सरकार के द्वारा अधिकारियों द्वारा लगातार नियोजित शिक्षकों को प्रताड़ित किया जा रहा, वह हमारी समस्याओं को दरकिनार कर निलंबन और वेतन काटने जैसी अमानवीय कार्रवाई कर रहे हैं। इसलिए राज्यकर्मी का दर्जा देने और शिक्षकों का निलंबन वापस लेने तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि जब तक राज्य सरकार नियोजित शिक्षकों की मांग को पूरी नहीं करता तब तक हम अपना आंदोलन नहीं रोकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुआ यह आंदोलन टीईटी शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष नीतीश कुमार की अध्यक्षता में किया गया। गया पितृपक्ष मेला में मैथिली पेंटिंग की चित्रकारी। 28 सितंबर से बिहार के गया में विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेला की शुरुआत होने वाली है, जो कि 14 अक्टूबर तक चलेगी। बता दें कि मेले में देश विदेश से तीर्थयात्री गया पहुंचते हैं। ऐसे में इस बार तीर्थयात्रियों को सीता कुंड वेदी की ओर जाने के दौरान मिथिला पेंटिंग के माध्यम से बनाए गए धार्मिक वृत्तांत चित्रों को देखने का मौका मिलेगा, जो कि तीर्थयात्रियों के लिए काफी आकर्षित होने वाला है। बता दें कि इन दिनों यहाँ मिथिला पेंटिंग बनाई जा रही है, जिनमें राम सीता, रामायण, विष्णु पद व पिंडदान से संबंधित चित्र शामिल है। इस काम को करने के लिए करीब 30 से 35 कारीगर इसमें लगाए गए हैं। यह कारीगर सुबह से लेकर रात के 9 बजे तक मिथिला पेंटिंग में जुड़े हुए हैं। बता, बता दें कि सीता कुंड के करीब 5000 स्क्वायर फीट के दायरे में यह मिथिला पेंटिंग की जा रही है। भोजपुरी फिल्म को लेकर अभिनेत्री और प्रोड्यूसर सीमा सिंह ने बिहार सरकार पर लगाया आरोप। आज के समय में सिर्फ एक इलाके की भोजपुरी अब पूरे देश में अपनी पहचान बना चुकी है। बता दें कि मौजूदा वक्त में भोजपुरी फिल्म उद्योग करीब 2000 करोड़ रुपए का हो गया है, जो कि पहले की तुलना में काफी अधिक है। हालांकि इन सबके बीच भी फिल्म अभिनेत्री और प्रोड्यूसर सीमा सिंह के द्वारा भोजपुरी फिल्म उद्योग की अपेक्षा की गई है। दरअसल बरबीघा के रामपुर सेंडाई गाँव में फिल्म अभिनेत्री और प्रोड्यूसर सीमा सिंह के द्वारा, जो कि लोजपा की नेत्री भी हैं, उन्होंने संवाददाता सम्मेलन में भोजपुरी फिल्मों को लेकर बिहार सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ के लोगों को रोजगार देने के लिए बरबीघा में उन्होंने भोजपुरी फिल्म व्हाइट कॉलर का निर्माण शुरू किया है, जिसमें ज्यादातर स्थानीय लोगों को काम दिया गया है। हालांकि कुछ कलाकार ऐसे भी हैं जिन्हें बाहर से बुलाया गया है। उन्होंने कहा कि बिहार में सिनेमा का विकास हो सके, इसके लिए बिहार सरकार को सब्सिडी देने की जरूरत है। यहाँ के लोगों में इस क्षेत्र में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। इसके अलावा संवाददाता सम्मेलन में व्हाइट कॉलर की अभिनेत्री शुभ्रा शर्मा भी पहुंची। इस दौरान उन्होंने कहा कि यहाँ का माहौल अब पहले की तुलना में काफी बेहतर हो गया है। अगर सरकार यहाँ भी सिनेमा के विकास पर ध्यान देती है तो अवसर की कमी नहीं होगी।
जी बीस समारोह में मेहमानों ने देखी नालंदा विश्वविद्यालय की झलक। बीते दिन से जी बीस शिखर सम्मेलन की शुरुआत हो गई है। ऐसे में सम्मेलन के पहले दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा रात्रि भोज का आयोजन किया गया। वहीं डिनर के पहले पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा मंच पर अतिथियों का स्वागत किया गया, लेकिन जिस मंच पर वे खड़े थे वहां पृष्ठभूमि पर बिहार का प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय दिख रहा था। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन, ब्रिटेन की प्रधानमंत्री ऋषि सुनक समेत जी बीस के कुछ नेताओं को विश्वविद्यालय का महत्व भी बताया गया, जिसे वे सभी काफी गंभीरता से सुनते हुए नजर आए। मालूम हो कि बाइडेन समेत अन्य मेहमान इसको देख इतना प्रभावित हुए कि तस्वीर को नजदीक से देखने लगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में स्थित यह विश्वविद्यालय पांचवीं सदी से बारहवीं सदी के बीच अस्तित्व में था। इसकी विरासत महावीर और बुद्ध के युग से चली आ रही है, जो प्राचीन भारत की प्रगति को दर्शाता है। जब भी दुनिया के सबसे पुराने शिक्षण संस्थानों की बात होती है तो उसमें नालंदा विश्वविद्यालय का नाम सबसे ऊपर होता। इसके अवशेष आज भी बिहार की राजधानी पटना से करीब 120 किलोमीटर दक्षिण उत्तर में मौजूद है। इतिहासकार बताते हैं कि इस विश्वविद्यालय में अन्य देशों से छात्र जाकर पढ़ाई करते थे। बीएओ को लेकर जानिए किसे और कितना मिलेगा आरक्षण। बहुत जल्द ही प्रखंड कृषि पदाधिकारी एवं समकक्ष अधिकारियों के आठ सौ छियासठ पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होने वाली है, जिनमें से दो सौ बानवे पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं। बता दें कि इस परीक्षा को बीपीएससी से संपन्न कराने के लिए कृषि विभाग के द्वारा प्रस्ताव तैयार कर सामान्य प्रशासन विभाग को भेज दिया गया है। ऐसे में अब सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा बीपीएससी को अनुशंसा किया जाएगा और इसके साथ ही बीएओ नियुक्ति नियमावली में भी संशोधन किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार कृषि अधीनस्थ सेवा के तहत महिलाओं के लिए पैंतीस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है। यह आरक्षण राज्य के मूलवासी को ही मिलेगा। वहीं इसके अलावा कुल आठ सौ छियासठ पद में तीन सौ पचास पद अनारक्षित श्रेणी के हैं, जबकि सत्तासी पद आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, एक सौ सत्तावन पद अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग के लिए सत्तावन पद, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ चालीस, अनुसूचित जनजाति के लिए नौ और पिछड़ा वर्ग महिला के लिए छब्बीस पद के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। पटना के सुशील ऐसे करते हैं बुजुर्गों और असहाय लोगों की मदद। पटना के सुशील कुमार, जिन्हें लिफ्ट मैन के नाम से जाना जाता है, वह असहाय और बुजुर्ग लोगों को अपनी बाइक पर लिफ्ट देकर उन्हें उनके गंतव्य तक निःशुल्क पहुंचाते हैं। बता दें कि पहले वे बॉडीगार्ड का काम किया करते थे, लेकिन अब वह असहाय और बुजुर्ग लोगों को लिफ्ट देने का भी काम करते हैं। मालूम हो कि यह काम वह लगभग पिछले दो सालों से कर रहे हैं। इस बारे में सुशील के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि उनकी कॉलोनी के लगभग सौ से ऊपर लोग भी इस काम से उनके साथ जुड़ चुके हैं, वह और उनकी मदद कर रहे हैं। वह बताते हैं कि लोगों को जागरूक करने के लिए उन्होंने एक यूट्यूब चैनल भी बनाया है, जिसका नाम है लिफ्ट मैन बॉडीगार्ड। इस काम को करने के लिए वह अपने घर से ही प्रेरित हुए हैं। बता दें कि सुशील आज लाखों युवाओं के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बन गए हैं। औरंगाबाद में अट्ठासी शिक्षकों ने एक साथ दिया इस्तीफा। बीते दिन बिहार के औरंगाबाद जिले के विभिन्न बूथ पर बूथ लेवल ऑफिसर का कार्य कर रहे कुल अट्ठासी शिक्षकों के द्वारा एक साथ इस्तीफा दिया गया। उन्होंने बीएलओ कार्यालय पहुंच अपनी समस्याओं के प्रति ध्यान दिलाते हुए बीडीओ को इस्तीफा सौंप दिया। मालूम हो कि अट्ठासी शिक्षकों में ओबरा प्रखंड के तैंतीस और कुटुंबा प्रखंड के पचपन शिक्षक शामिल हैं।
शिक्षकों के द्वारा पत्र के माध्यम से बताया गया कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक द्वारा आदेश जारी किया गया था कि अब शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति किसी भी गैर शैक्षणिक कार्य में नहीं की जाएगी। साथ ही साथ उनके द्वारा यह भी कहा गया था कि शिक्षकों से कोई भी गैर शैक्षणिक कार्य कार्यालय अवधि के बाद ही लिया जाएगा, जबकि सामान्य प्रशासन विभाग सरकार के अपर सचिव द्वारा साफ तौर पर आदेश जारी किया गया है कि कार्य से अधिक घंटे मानव को उनकी क्षमता पर प्रतिकूल असर डालते हैं, जिसके कारण किसी भी कमी से कार्यालय अवधि के बाद कार्य लेने की मनाही है। राजद सुप्रीमो लालू यादव आज जाएंगे देवघर। राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव आज अपनी पत्नी और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के साथ देवघर जाने वाले हैं। ऐसे में उनके आगमन को लेकर प्रदेश के नेताओं में काफी उत्साह देखने को मिल रहा। लालू यादव के दौरे को लेकर प्रदेश राजद सचिव पूर्व प्रत्याशी मधुपुर विधानसभा क्षेत्र संजय भारद्वाज द्वारा कहा गया कि लालू यादव के आगमन के अवसर पर प्रदेश के राज्य पदाधिकारी देवघर में इकट्ठा होंगे। उन्होंने कहा कि लालू यादव हमारी मार्गदर्शक एवं प्रेरणा स्रोत हैं, इसलिए उनसे मुलाकात और उनके मार्गदर्शन को लेकर राज्य के कार्यकर्ताओं में व्यापक उत्साह है। बता दें कि लालू यादव आज पारिवारिक कार्यक्रम के लिए देवघर जाने वाले हैं, जहां कल यानी कि सोमवार को वह बैद्यनाथ धाम में पूजा अर्चना करेंगे और उसके बाद कार्यकर्ताओं के साथ संयुक्त बैठक भी करेंगे। वहीं बैठक के बाद वह वापस पटना के लिए रवाना हो जाएंगे। मालूम हो कि इस बात की जानकारी पूर्व मंत्री सुरेश पासवान के द्वारा दी गई है। डेंगू के मरीजों से मिल शाहनवाज हुसैन ने स्वास्थ्य विभाग को दी चेतावनी। बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। अब तक इसकी चपेट में कई लोग आ चुके हैं। वहीं बिहार के भागलपुर जिले में डेंगू मरीज की संख्या सबसे अधिक है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता सैयद शाहनवाज हुसैन के द्वारा इसको लेकर बिहार सरकार के नगर विकास विभाग की उदासीनता पर करारा प्रहार किया गया है। उन्होंने कहा कि आज भागलपुर डेंगू का हॉटस्पॉट बन गया है। यहाँ हर दिन दर्जनों मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जिला प्रशासन की ओर से कोई सख्त कदम नहीं उठाया गया, जिससे यहाँ के आम लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा। उन्होंने कहा कि डेंगू से कई मरीज की जान भी चली गई है। जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय में जितने भी मरीज आ रहे हैं उन्हें अस्पताल की जर्जर व्यवस्था देखने को मिल रही और उसमें मरीजों को जमीन पर सुलाया जा रहा और अस्त व्यस्त तरीके से उनका इलाज किया जा रहा। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि भागलपुर में कोरोना महामारी से भी बड़ा संकट डेंगू है, जिससे निपटने के लिए बिहार सरकार को सख्त कदम उठाने की जरूरत है। बता दें कि शाहनवाज हुसैन मायागंज अस्पताल भी पहुंचे, जहां उन्होंने डेंगू के मरीजों से मुलाकात की और कहा कि जल्द ही स्वास्थ्य व्यवस्था दुरुस्त किया जाए, वरना पदाधिकारी पर कार्रवाई की जाएगी। भारत के खिलाफ मैच को लेकर पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम ने दिया बड़ा बयान। आज भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में इस मुकाबले से पहले पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज के बाद अफगानिस्तान के साथ सीरीज खेली। इसके अलावा हमारे खिलाड़ी लंका प्रीमियर लीग में खेले। इस प्रकार कहा जा सकता है कि हम स्थिति को बेहतर ढंग से समझते हैं। उन्होंने कहा कि हमने नई गेंद से हमेशा अच्छी शुरुआत की है। इसके अलावा बीच के ओवर में हमारे गेंदबाजों ने बेहतरीन गेंदबाजी दिखाई। हमारे गेंदबाज बीच के ओवर में विकेट नहीं ले पा रहे, लेकिन आखिरी ओवर में आप हमें शानदार गेंदबाजी करते दिखेंगे। खासकर हमारी टीम के तेज गेंदबाज आखिरी ओवरों में शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारी टीम का कुल मिलाकर प्रदर्शन अच्छा रहा है। यदि कोई खिलाड़ी सफल हो जाता तो अन्य खिलाड़ी उसकी भरपाई कर देते हैं। यह हमारे लिए अच्छी बात है।
किंग खान की फिल्म जवान ने वीकेंड पर किया इतना कलेक्शन। बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान की फिल्म जवान 7 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। बता दें कि फिल्म रिलीज होने से पहले ही यह फिल्म एडवांस बुकिंग का रिकॉर्ड तोड़ चुकी है और अब यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर भी धमाल मचा रही है। मालूम हो कि रिलीज होने के पहले दिन इस फिल्म में एक सौ उनतीस करोड़ की वर्ल्ड वाइड कमाई के साथ ही सबसे बड़ी ओपनिंग वाली फिल्म बन गई है। वहीं अब वीकेंड खत्म होने से पहले तक किंग खान की फिल्म ने दो सौ करोड़ की कमाई कर ली है। इस फिल्म को लेकर बड़े पैमाने पर दर्शकों के द्वारा पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिए गए हैं और यही वजह है कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जोरदार कमाई कर रही। इसमें शाहरुख खान, नयनतारा और विजय सेतुपति इंपॉर्टेंट रोल में है। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि यह फिल्म पठान के लाइफ टाइम कलेक्शन 525 करोड़ को पार कर सकती है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नुसरत बनो, उमेश ऋषिदेव, एच के शर्मा, मौसमी, रंगीला भान प्रकाश, गौरा देवी, गुड्डू कुमार, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, नौसद अंसारी, विपिन वर्मा, अनवर करीम खान, जमशेर आलम, हरीश्वर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपने कभी असहाय लोगों की मदद की है और अगर की है तो कैसे किया है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।